Hello friends, this is Rahul. Welcome back to CAD Styler SolidWorks tutorial series. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में बात करेंगे इस ड्राइंग की, इस डिज़ाइन की। तो इस पार्ट को हम किस तरह से बनाएंगे, देखिए इसकी ड्राइंग्स यहाँ पे दे रखी है, हमारे पास डायमेंशन सारी दे रखी हैं। ये हमारे पास साइड व्यू है, ये हमारे पास फ्रंट व्यू है, ये हमारे पास टॉप व्यू और ये आइसोमेट्रिक व्यू में इसकी मॉडलिंग दे रखी है कि हमारे पास इस तरह से आइसोमेट्रिक व्यू में ये पार्ट दिखेगा। क्लियर है? तो इसको वन बाय वन देखते हैं किस तरह से बनाना है। कि इसमें आप सीखेंगे एक सिंगल स्केच से हम मल्टीपल एक्सट्रूड किस तरह से निकाल सकते हैं। बस काफी बच्चे इस चीज में कंफ्यूज रहते हैं कि एक सिंगल स्केच में सिर्फ एक ही एक्सट्रूड निकल सकता है, ऐसी बात नहीं है। तो इस वीडियो में आप वो भी सीखेंगे और भी आप और भी बहुत कुछ सीखेंगे। तो इस वीडियो के एंड तक देखते रहिएगा और इस वीडियो के और इस चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, बेल आइकन बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा ताकि आपको कैड कैम सी से रिलेटेड हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन अपडेट मिलता रहे। ठीक है, आइए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं और इस ड्राइंग को तो ये स्टार्ट करते हैं इस ड्राइंग को किस तरह से बनाना है। फ्रेंड्स देखिए हमारे पास यहाँ पे ये साइड व्यू दे रखा है, तो मोस्ट ऑफ द पार्ट हमारा यहीं से निकल के आएगा। तो एक ये वाली प्रोफाइल बनाने के बाद साइड व्यू से मैं ये सारी प्रोफाइल बनाने बनाने के बाद वन बाय वन सभी को ये पार्ट, ये पार्ट और ये पार्ट, ये तीन पार्ट अलग अलग एक्सट्रूड कर सकता हूँ। तो देखते हैं किस तरह से। तो सबसे पहले हमारे पास ये पार्ट आ रहा है, तो सिक्सटी फोर नाइन्टी सिक्स की एक लेंथ आ रही है और सिक्सटीन, और यहाँ से भी सिक्सटीन की एक लेंथ आ रही है। क्लियर है? सो हम यहाँ से रेक्टेंगल क्रिएट कर सकते हैं। फ्रंट प्लेन पे हम चले जाएंगे और यहाँ से इस तरह से मैं दो रेक्टेंगल क्रिएट कर लेता हूँ। तो कॉर्नर से बनाइएगा, आपको डायमेंशंस लेने में इजी रहेगा और जो आपका स्केच फुली डिफाइंड रहना चाहिए वो भी आपके लिए यूजफुल रहेगा। क्लियर है? तो यहाँ से लेकर यहाँ तक की डायमेंशन क्या है हमारे पास, सिक्सटी फोर, ये लेंथ कितनी आ रही है नाइन्टी सिक्स, ये हमारे पास है सिक्सटीन, ये भी हमारे पास सिक्सटीन है। तो इन सभी को ट्रिम कर लेंगे और यहाँ से इसको एक्सटेंड कर लेंगे। क्लियर है? तो एक सिंगल स्केच बन जाएगा हमारे पास। देन अभी हमारे पास ये फाइल आ रही है, तो हमारे पास फोर्टी एट और ट्वेंटी एट का रेक्टेंगल आ रहा है, फोर्टी और ट्वेंटी एट का, सॉरी। तो एक रेक्टेंगल है हमारे पास, सो यहाँ से हम वैल्यू लेंगे 40 और यहाँ से इसकी हाइट लेंगे 28। देन इसके बाद हमारे सेंटर पे जो सर्कल लगा हुआ उसका रेडियस है हमारे पास 12। तो सर्कल ले लेंगे, इसका रेडियस तो 24 है पर डाया कितना होगा 24, सॉरी ओके। देन इसके बाद हमारे पास ये लाइन आ जाएगी, तो इस लाइन को क्रिएट कर लेंगे ये चीज। तो यहाँ से हम जो हमें स्केच नहीं चाहिए उसको हम ट्रिम कर लेंगे और ये हमारे पास स्केच क्रिएट हो जाएगा। तो स्केच को हमने सिलेक्ट करना है, एक्सट्रूड करना है। अब इसको वन बाय वन देखो, मल्टीपल स्केचेस आ रहे हैं, मल्टीपल रीजन्स आ रहे हैं हमारे पास। यहाँ पे कंट्यूर्स में भी सिलेक्ट कंट्यूर्स ब्लैंक आ रहा है, तो हमें पूछ रहा है कि कौन सा कंट्यूर आपने एक्सट्रूड करना है। कंट्यूर मीन्स रीजन, एरिया, किस एरिया को आप एक्सट्रूड करना चाहते हो। तो मैंने ये सिलेक्ट किया, यहाँ से आपके पास कितना एक्सट्रूड हो जाएगा ये 64 mm। देखिए हाइट दे रखी है और इसको आप ओके कर दीजिए। अब यहाँ पे बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं, हमारा स्केच तो गायब हो गया, अब इस स्केच को हम कहाँ से ढूंढ सकते हैं और कहाँ से निकाल सकते हैं, इसको कैसे रीयूज कर सकते हैं। तो कई बच्चे तो कंफ्यूज इतने हो जाते हैं कि स्केच को दोबारा बनाने लग जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है, यहाँ पे आपके पास एरो आ रहा है, इसको स्प्लिट करोगे तो यहाँ पे स्केच आपके पास वापस आ जाएगा। इस स्केच को आप रीयूज कर सकते हो फॉर द एक्सट्रूड और एक्सट्रूड कट के लिए। तो अब आपके पास ये रीजन आ रहा है, तो यहाँ से देखते हैं हमारे पास कितना डिस्टेंस आ रहा है। देखिए टोटल हाइट कितनी 64 में से 22 माइनस कर देंगे। तो अगर आप वैल्यूज कैलकुलेट नहीं कर पा रहे तो यहाँ पे आप फॉर्मूलाज भी लिख सकते हैं। मैंने माइनस ट्वेंटी टू किया है तो ये ऑलरेडी इसने मेरे को कैलकुलेट करके रिजल्ट दे दिया। सेम स्केच को अगेन यूज करेंगे, एक्सट्रूड करेंगे और इस बार हमारे पास ये वाला एरिया आएगा। तो इस एरिया को मेरे को कितना एक्सट्रूड करना है, 12 एम एम। तो यहाँ से इसकी वैल्यू ले लेंगे 12 एम एम। ओके, क्लियर है ये चीज। तो यहाँ से यहाँ तक हम कंप्लीट कर चुके हैं। अब हमारे पास क्या है, देखिए ये वाला स्लॉट आ रहा है और ये वाली चैम्फर आ रही है। तो सबसे पहले तो हम ये चीज बना लेते हैं। तो इस प्लेन पे हमने बनाना है और हमारे पास ये वाला स्लॉट दे रखा है। मेक श्योर कि आप जो भी स्केच बनाएं हमेशा आपका सेंटर से या एंड से आपका फ्री एंड पे बनाना चाहिए, ठीक है। उसका रीजन ये है कि जब आप मिड पॉइंट से बनाएंगे, लाइक अगर आप यहाँ पे मिड पॉइंट से बनाएंगे, जैसे मेरे पास ये मिड पॉइंट आ रहा है, तो यहाँ से अगर आपने बनाया तो इसकी वैल्यूज को आप चेंज नहीं कर पाओगे। जैसे कि यहाँ से लेकर यहाँ तक का अगर मेरे को डिस्टेंस देना हो तो कितना आ रहा है, 21 आ रहा है, तो मैं यहाँ से 25 दे देता हूँ। देखो पॉइंट वहीं का वहीं रहा मेरा, ठीक है। और अगर मैं इसका डाया शिफ्ट करना चाहूँ तो डाया टू का टू ही रहेगा, मतलब एक वैल्यू आपकी ओवर कंस्ट्रेंट हो जाएगी। तो ये चीज आप मत करिएगा, इसको आप ट्रिम कर लीजिए और यहाँ से आप जो स्लॉट बनाना चाहते हैं उसको फ्री हैंड पे बनाइए, ताकि आप इसकी हर एक वैल्यू को इजीली अपडेट कर सकें। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस मेरे पास कितना आ रहा है, देखिए यहाँ से लेकर यहाँ तक का डिस्टेंस 24 है, इसकी हाइट 20 है और इसका जो विड्थ आ रही है वो 16 आ रही है। तो यहाँ से लेकर यहाँ तक इसका डिस्टेंस कितना आ रहा है, 24, हाइट कितनी आ रही है, 20 आ रही है, और इसकी जो विड्थ आ रही है वो कितनी आ रही है, 16 आ रही है। तो देख सकते हो आप इस तरह से ये इजीली अपडेट हो जाएगा। फ्री हैंड पे बनाने का ये बेनिफिट है आपके पास। और इसको आप यहाँ से एक्सट्रूड कट के थ्रू ऑल कर दीजिए। देखिए एक्सट्रूड कट में हमने थ्रू ऑल का इसको यूज किया है और यहाँ से ये चीज कंप्लीट होगी। अब, अब हमारे पास क्या आएगा, ये चैम्फर आएगी। चैम्फर का डिस्टेंस यहाँ पे 20 और 30 दे रखा है। तो देखते हैं इसे किस तरह से बनाना है। चैम्फर अप्लाई करेंगे तो इस एज को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ से हमारे पास, अ, डिस्टेंस और डिस्टेंस की ऑप्शन आ रही है। देखिए सिमेट्रिक में क्या होता है कि आपके पास दोनों डिस्टेंस इक्वल रहेंगे और एसिमेट्रिक में क्या होगा, आपके पास दोनों ही डिस्टेंस अलग-अलग रहेंगे। ठीक है, तो आपको देखना है कि यहाँ से वैल्यूज चेंज करके आप देख सकते हो कि हमारी जो डायमेंशन है वो किस साइड जा रही है और कौन सी साइड में हमें कौन सी डायमेंशन देनी है। तो लाइक हमारे पास 20 है तो ये मूवमेंट आई थी, तो it means अगर ये वाली मूवमेंट आ रही है तो हमें ये वाली मूवमेंट में वैल्यू कितनी रखनी है, 30। तो यहाँ पे वैल्यू कितनी रखेंगे, 30। और अदर साइड हमारे पास क्या वैल्यू आ रही है, 20। तो अदर साइड में आपके पास वैल्यू 20 आ रही है, इसे आप कर दीजिए। ठीक है तो फ्रेंड्स, आप तो इस तरह से आप इस मॉडल को बना सकते हैं। ठीक है, तो फ्रेंड्स I hope आपने इसमें काफी कुछ सीखा होगा और काफी कुछ इसमें okay so friends I hope आपको इसमें काफी कुछ समझ में आ गया होगा और काफी कुछ सीखा होगा इसमें आपने। इसकी प्रैक्टिस कीजिए, आ, इसको दोबारा बना के देखिए।
Keep learning, keep practicing और कीप ऑन टच, ताकि आपको हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहे। सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिए, आपको हर एक वीडियो का अपडेट मिलता रहेगा। हम रेगुलर वीडियोस डालते रहेंगे। ओके फ्रेंड्स, तो I hope, okay friends, thank you so much for watching this video. Thank you so much.